हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं शिक्षक दिवस के ऊपर जो 5 SEPTEMBER को मनाया जाता है। दोस्तों, गुरु बिना ज्ञान कहाँ, गुरु बिना ज्ञान कहाँ, उसके ज्ञान का आदि ना अंत यहाँ। शिक्षक ने दी शिक्षा जहाँ, उठी शिष्टाचार की मूरत वहाँ। दोस्तों, सबसे पहले मैं शिक्षक दिवस की आप सभी को ढेरों शुभकामनाएँ देती हूँ। कहते हैं दोस्तों कि अगर एक पुल गलत बन जाए तो ज़्यादा बड़ी दुर्घटना नहीं होगी। हाँ, जनहानि जरूर होगी, लेकिन उसी प्रकार अगर एक डॉक्टर गलत बन जाए तब भी वो अपनी ज़िंदगी में कम से कम 100-200 आदमियों को ही मारेगा। लेकिन अगर एक अध्यापक गलत हो जाए और अपना काम सही से ना करे, या वो ये सोचे वो अध्यापक कि मैं केवल वेतन के लिए काम कर रहा हूँ, तो दोस्तों वो अध्यापक ऐसी पीढ़ियाँ तैयार करेगा जिससे कि हमारे देश की तरक्की ही रुक जाएगी। आप सोच सकते हैं दोस्तों कि अध्यापक होने के लिए बहुत ही समझदारी और ज्ञान की ज़रूरत होती है। अध्यापकों को चाहिए कि पढ़ाई के बारे में ईमानदारी से बच्चों को आगे बढ़ाएँ बिना किसी भेदभाव के। शिक्षक के बिना यह दुनिया क्या कुछ भी नहीं है। शिक्षक के बिना यह दुनिया क्या है, कुछ भी नहीं, बस अंधकार है यहाँ। शत शत नमन उन शिक्षकों को जिनके कारण रोशन है यहाँ सारा जहाँ, रोशन है यहाँ सारा जहाँ। दोस्तों, प्रत्येक छात्र एवं छात्रा के जीवन में एक शिक्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। एक सुदृढ़ भवन की नींव जितनी महत्वपूर्ण गहरी होनी चाहिए उतनी ही और मजबूत होनी चाहिए, उतनी ही महत्वपूर्ण है छात्र रूपी जीवन में गुरु की महत्वता। कहते हैं दोस्तों, पुराणों में भी कहा गया है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर् साक्षात परब्रह्मा श्री गुरुवे नमः। दोस्तों, विश्व भर में शिक्षक दिवस 5 अक्टूबर को मनाया जाता है, लेकिन भारत में यह 5 SEPTEMBER को मनाया जाता है। इस दिन आज़ाद भारत के पहले राष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण जी का जन्म हुआ था। दोस्तों, कबीर दास जी भी कहते हैं, कि यदि आपके सामने गुरु और भगवान अगर दोनों खड़े हो जाते हैं तो सबसे पहले किसको वंदन करोगे? दोस्तों, कबीर दास जी कहते हैं कि गुरु ही आपको भगवान तक पहुंचाने का कार्य करते हैं, इसलिए सर्वप्रथम गुरु को ही वंदन करना चाहिए। दोस्तों, एक बच्चे की ज़िंदगी की सबसे पहली गुरु उसकी माँ होती है। माँ ही वो गुरु होती है जो अपने बच्चे को अच्छे संस्कार, अच्छे आचरण, उठना, बैठना, नीतिपूर्ण दूसरों के साथ बात करने का तरीका, घर के छोटे छोटे कार्य जो होती है, वो एक माँ ही होती है जो अपने बालक रूपी अपने बेटे को, अपने पौधे को बड़ा करती है धीरे धीरे और उसके अंदर संस्कार डालती है। दूसरों के प्रति दया भाव, नरम दिल होना, दया भाव, ये सब एक माँ ही डालती है। दूसरी ओर शिक्षक हमें सांसारिक जीवन का बोध कराते हैं। जिस प्रकार एक कुम्हार मिट्टी के बर्तन को आकार देते हैं, क्योंकि मिट्टी का जो बर्तन होता है वो पहले कच्चा होता है और उस बर्तन को वे आकार देते हैं शिक्षक। ठीक उसी प्रकार छात्र के जीवन में शिक्षक मूल्यवान कार्य करते हैं। गुरु हमें दोस्तों पत्थर की भांति तराश कर दुनिया में हमें एक नया जन्म दिलाते हैं, दुनिया में हमारी एक नई पहचान दिलाते हैं, हमें उच्च स्थान तक पहुंचाते हैं हमारे ये शिक्षक। तो इनके श्री चरणों में कोटि कोटि वंदन। बेहतरीन नागरिक हमें बनाते हैं हमारे शिक्षक। शिक्षक ही हमें ज्ञान का पाठ पढ़ाते हैं और एक बेहतरीन नागरिक बनाते हैं, एक बेहतरीन भाई बनाते हैं, एक बेहतरीन पति बनाते हैं और एक बेहतर पिता बनाते हैं, एक बेहतर माता बनाते हैं, एक बेहतर पत्नी बनाते हैं, एक बेहतर बहन बनाते हैं और एक बेहतर बेटी बनाते हैं। ये सब भूमिका हमारे जीवन में, अगर हमारे जीवन में अच्छे शिक्षक आ जाएं और वे हमारी ज़िंदगी को ही दोस्तों बदल देते हैं। इसलिए ऐसे शिक्षकों के चरणों में शत शत नमन। हमारे जीवन रचित एवं पूज्य गुरु के विषय में मैं और ज़्यादा क्या कहूँ, उसके लिए दुनिया का एक हर शब्द छोटा है। तो ये था दोस्तों शिक्षक दिवस के ऊपर। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आया होगा। तो please subscribe my channel. Thank you.